तो बात होने वाली है WPC door की। ऐसे डोर जिनकी लाइफ 30 से 40 साल होती है, ना वो पानी से ख़राब होते हैं, ना कोई उनको दीमक लगता है, ना कोई दिक्कत है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WPC door लेने में क्या वो होता है, मतलब स्कैम क्या होगा है। आपको सस्ते डोर के चक्कर में आपसे पैसे डबल लिए जा सकते हैं। कैसे उसको लगाना है, खर्चा कितना पड़ेगा, डोर का फ्रेम जो आता है WPC का, जिनको WPC के बारे में पता ही नहीं है वो भी सब क्लियर हो जाएगा आज। डोर फ्रेम कितने का आएगा, डोर कितने का आएगा, वो सब चीजें इस वीडियो में आपको पता चलने वाली है। ये वीडियो कंप्लीट देख लोगे, WPC door के बारे में, फ्रेम के बारे में सब कुछ आपको पता चल जाएगा। पहले मैं आपको पूरी डिटेल दे देता हूं उसकी है क्या चीज, उसके बाद मैं आपको खर्चा बताऊंगा। एक तीन बाई सात का दरवाजा लगाने का आपका टोटल खर्चा कितना आता है वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले समझो जो WPC door है, W हो गया वुड और P हो गया प्लास्टिक या पॉलीमर और कंपोजिट, मतलब ये ऐसे डोर हैं जो लकड़ी और प्लास्टिक को मिला के बनते हैं। मतलब अप्रॉक्स 15 से 20% उसमें लकड़ी का बूरा डाला जाता है, बूरा यानी पॉलीमर बनाया, उसको बिल्कुल चिकना बनाया जाता है, और साथ में उसमें केमिकल और प्लास्टिक डाला जाता है, इस डोर को बनाया जाता है। इसका फायदा क्या है? आपको लग रहा होगा वुड क्यों नहीं लगाएं, प्लाईबोर्ड क्यों नहीं लगाएं, या जो आयरन के दरवाजे आते हैं वो क्यों नहीं लगाएं। देखो ये जो WPC का डोर होता है इसमें पानी का कोई दिक्कत नहीं है, ये मतलब उसमें वाटर प्रूफ रहता है, टोटल एसिड प्रूफ रहता है, फिर इसमें दीमक वगैरह नहीं लगता है, टर्माइट नहीं लगता है। बाकी लोहे की बात करें हम या वुड की बात करें तो उसमें पानी से भी ख़राब हो सकता है, दीमक भी लग जाता है, तो वो दिक्कत रहती है। उस दिक्कत की वजह से WPC door इस समय मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं। अगर हम बात करें इंडिया में काफ़ी कंपनीज हैं, इको टिम्बर है, इको स्टे है, और भी काफ़ी कंपनी है जो WPC door बना रही हैं। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, सेंचुरी प्लाई का भी आता है, जो भी टॉप कंपनीज है ना लकड़ी के दरवाजे बनाते हैं वो WPC के भी बनाते हैं। लेकिन इसमें लेने का तरीका होता है, अगर आपने इसमें एक चीज़ होती है डेंसिटी, अगर डेंसिटी अच्छी नहीं हुई तो दरवाज़ा अच्छा नहीं होता है, ठीक है। मतलब आपको जब भी डोर लेना है WPC door, हमेशा ध्यान रखना 700 से 750 केजी पर एम क्यूब ही उसकी डेंसिटी हो, उससे कम के डेंसिटी के जो दरवाजे रहेंगे उसमें दिक्कत क्या आती है, आप स्क्रू लगाओगे स्क्रू टिकेगा नहीं, तो वो मतलब अच्छे नहीं होते, अच्छी क्वालिटी के नहीं होते। तो 700 केजी पर एम क्यूब डेंसिटी याद रखना, जब भी दरवाज़ा लेने जाओगे ये चीज़ ध्यान रखना कि 700 एम जी, सात सौ के जी एम क्यूब से ज़्यादा ही है ना, वो पूछ लेना। 800 के भी आते हैं, 900, 1100, 1000 के, जो हर चीज़ आते हैं। तो जितनी डेंसिटी होगी उतना भारी दरवाज़ा होता है, उतना देर उसमें स्क्रू रुका रहता है। तो ये चीज़ होती है, क्योंकि WPC door में एक दिक्कत आती है कि इसकी स्क्रू, काफ़ी कंप्लेंट्स आती है कि सर इसमें स्क्रू बार बार करो तो वो स्क्रू निकल जाता है या स्क्रू निकलने की दिक्कत रहती है। तो ऐसा कुछ नहीं है, टिकता है, क्योंकि ये प्लास्टिक से बना है। अगर स्क्रू बार बार करोगे तो वो गर्म होगा स्क्रू, वहां से वो हो जाएगा खराब। तो आपको हमेशा ये चीज़ ध्यान रखनी है कि डेंसिटी उसकी ज़्यादा हो।
दूसरी चीज़, तीन किस्म के wpc door आपको मिलेंगे। एक तो होते हैं हॉलो। हॉलो कौन से हो गए? पहले पहले पीवीसी के डोर आपने देखे थे जिनके अंदर जगह होती थी, मतलब खाली खाली रहते थे, वो नहीं है, वो लेने ही नहीं है, हॉलो डोर नहीं लेने हैं। फिर शोविंग वाले आते हैं, वो भी नहीं लेने, आपको लेनी है फील्ड या सॉलिड। फील्ड भी वही है, सॉलिड भी है। तो सॉलिड wpc door लो, उनकी लुक भी एकदम अच्छी रहती है और लाइफ, ऐसे तो उन्होंने कहा होता है 20 से 25 साल इसकी गारंटी देती है, कुछ नहीं होगा, लेकिन ये 30, 40, 50, 60 साल तक कुछ नहीं होता है इनको, अगर अच्छे से इनको रखोगे, ना पानी से, ना आग से, ना टर्माइट से, किसी चीज़ से ये ख़राब नहीं हो रहे, तो कैसे ख़राब हो सकते हैं। और आप इसको टांग मारो, लात मारो, कुछ नहीं होने वाला, नहीं टूटते हैं, ये चीज़ भी इसकी होती है। लेकिन आपको क्या चीज़ ध्यान देनी है, डेंसिटी ध्यान देनी है। और मैं कहूँगा कंपनी के साथ जाओ कि जितनी अच्छी, जितने लोकल मार्केट से लोगे उतने चांसेस होते हैं कि उनकी जो मिक्सिंग है, जो प्लास्टिक और वुड को मिलाने का तरीका है, वो सही से अगर नहीं किया होगा, वो हैवी तो बना देते हैं उस डोर को, लेकिन वो जितना हैवी होगा उतनी भी दिक्कत है। आपको 700 से 1000 तक ही जाना है या 900 तक, इससे ज़्यादा हैवी वाला भी दिक्कत है, जितना ज़्यादा लोड हो जाएगा स्क्रू गिरने के चांसेस भी होते हैं। तो डेंसिटी 700 से 900 केजी रखो, बाकी आप सॉलिड लो। ये क्लियर हो गया आपको कि wpc door हैं क्या, बनते किससे हैं और ये क्या है। और लगाने का सही है, आप इसको मेन डोर में भी लगाओ, बहुत अच्छी लुक देते हैं। आजकल जो पैटर्न चाहिए, वुडन टेक्सचर चाहिए, जो हर मतलब ग्लॉस में भी मिलेंगे, मैट में मिलेंगे, जो मर्जी लगा सकते हो। ऐसे एरिया में लगाओ जहां पानी लगता है, ये कभी ख़राब नहीं होगे। तो मेरे ख्याल में एक बेस्ट ऑप्शन आपके टॉयलेट के लिए, बालकनी एरिया के लिए, बाथरूम के लिए। क्लियर हो गया। अभी चलते हैं हम, हमें कितना खर्चा पड़ता है अगर हमें एक इसका wpc का फ्रेम लगाना है या डोर लगाना है, टोटल कितना खर्चा पड़ेगा वो इस वीडियो में बताऊंगा। देखो, इसका कोई एक्यूरेट आपको रेट नहीं पता चलेगा, मैं समझाता हूँ। डेंसिटी मैंने बोली ना, डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी उतना प्राइस बढ़ता जाता है। दूसरा, जितना थिक हो जाए हो जाएगा, मोटा जितना दरवाज़ा होगा, जैसे आता है 20 एम एम में, 25 एम एम में, 32, 30, ये इतने एम एम हर टाइप में आपको मिलेगा, हर एम एम में, ठीक है। और परफेक्ट जितना साइज चाहिए होगा उतना साइज मिलेगा। तो इसका प्राइस वैसे वैसे बढ़ जाता है। एक एवरेज में प्राइस आपके लिए पकड़ता हूं। एक दरवाजा है हमारा तीन बाय सात का, तीन फुट ऐसे है, सात फुट ऐसे है दरवाजा, तीन बाय सात हो गए। इक्कीस स्क्वायर फुट का हमारा दरवाजा लगाने में कितना खर्चा आएगा? इक्कीस स्क्वायर फुट मैंने रेट पकड़ लिया दो सौ नब्बे, आपको मार्केट में दो सौ सत्तर से स्टार्ट हो जाता है, मतलब ढाई सौ, दो सौ तीस से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। दो सौ तीस वाला भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको सबसे पहले क्या चेक करनी है, उसकी डेंसिटी कितनी है। डेंसिटी सात सौ से ज्यादा होनी चाहिए। दूसरी चीज उसमें चेक करनी है, कंपनी देख लिया करो, लोकल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको चाहिए कि इतना आपको लुक भी नहीं चाहिए और लाइफ भी नहीं चाहिए तो आप लोकल जा सकते हो, लेकिन आपको लाइफ और लुक चाहिए, दोनों चाहिए, तो आपको डेंसिटी देख के ब्रांड देख लेना है। तो मैंने पकड़ लिया दो सौ नब्बे रुपये का एक अच्छा पैटर्न का आपको वुडन टेक्सचर में मिल जाएगा, तो छः हज़ार नौ सौ रुपये का हमें एक दरवाज़ा मिल जाएगा तीन बाय सात का। तो मार्केट में अगर मैं बात करूं, पाँच हज़ार से आपको दरवाजे स्टार्ट हो जाते हैं wpc के, और वो दस से बारह हज़ार तक जाते हैं। दस से बारह हज़ार बाद है जिनमें पैटर्न होंगे, जिनमें लग्जरी लुक होगी, मतलब ये सब चीज़ें होती हैं, वो आपको मिल जाएगा।
फिर जो इसका फ्रेम आपको बनाना है, ठीक है, तो फ्रेम आप एक पिक भी सामने देख रहे हो, फ्रेम के भी साइज होते हैं, जैसे तीन बाई दो का है, मतलब तीन बाई दो का कैसे होगा, तीन ऐसे पीछे वाला होता है और एक ये होता है ऊपर, ठीक है, तो ये तीन इंच होगा और ये डेप्थ उसकी दो इंच होगी। तो ये फ्रेम हमने ले लिया, तीन बाई सात का हमने इसको फ्रेम लगाया, तो तीन प्लस सात प्लस तीन प्लस सात ये हो गया बीस फुट। और जो रेट आपने देखा तीन बाई दो का, वो एक सौ इकहत्तर रुपये रेट था जीएसटी के साथ, तो तीन हजार चौंतीस सौ बीस रुपए का हमारा फ्रेम आ गया लगभग, ठीक है। मतलब इसका देखो मैंने क्या कहा, इनके आप एक्चुअल रेट निकाल ही नहीं सकते हो, क्योंकि हर कंपनी का, हर ब्रांड का अलग अलग चीजें हैं, तो वो चीजें आपको लेके चलनी पड़ेगी। तो छह हजार नब्बे रुपए का हमारा दरवाजा था, फ्रेम उसका चौंतीस सौ बीस का था, टोटल हो गया पंचानवे सौ सिर्फ मटीरियल मटीरियल का, ठीक है, पंचानवे सौ मटीरियल का, लगाने वाला आपसे ले जाएगा छह सौ से आठ सौ रुपया, और फिर जो इसकी हिंजेस वगैरह आएंगे वो पकड़ लो दो सौ की, तो अप्रॉक्स दस, आ, कोई दस हजार से बारह हजार रुपए का एक अच्छा दरवाजा WPC का आपका लग जाएगा, जिसकी लाइफ अनलिमिटेड बोल सकते हैं, बीस साल बोली जाती है, पच्चीस साल, लेकिन वो तीस से चालीस साल कुछ नहीं होगा अगर उसको अच्छे से आप रखोगे। बाकी अगर लकड़ी का होगा, लोहे का होगा, तो पानी से भी खराब हो जाता है, वो टर्माइट भी खराब कर देता है, तो ये चीजें होती हैं। तो थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया होगा WPC का। अगर और वीडियो चाहते हो पूरी आपको लेके मार्केट में लेके जाऊं दिखाऊं, तो वो भी ले आएंगे, आप बस कमेंट करना। Thank you guys.